बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं Indian Polity की वीडियो श्रृंखला में। सबसे पहले साथियों, आज हम भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। इससे पहले साथियों, आशा करता हूं अगर आपने इससे पहले की जो वीडियो श्रृंखला हमने प्रारंभ कर रखी है polity की, उन वीडियो को अगर देखे हैं तो आपका आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे वो काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। इससे पहले साथियों, आशा करता हूं अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो हम जितने भी वीडियो अब तक बनाए हैं उनका जो पीडीएफ आपको मिला है उसको रिवीजन आप ज़रूर कर रहे होंगे। साथ ही साथ रिवीजन करते रहिए साथियों, क्योंकि अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो जब तक रिवीजन नहीं करेंगे तब तक सफलता नहीं मिल सकती। आज साथियों हम जो जानकारी लेने वाले हैं polity की, इससे संबंधित आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मैं सबसे पहले ये देना चाहता हूं कि अगर आपको इस प्रकार की किसी भी पुस्तक, किसी भी विषय से संबंधित अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट जरूर करें। आज साथियों सबसे पहले हम इसमें आपको बता देते हैं कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो कितना महत्वपूर्ण साबित होगा आपके लिए। तो भारत परिषद अधिनियम से संबंधित आपको कितनी जानकारी होनी चाहिए जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है, उतनी जानकारी हम आपको देंगे। सबसे पहले साथियों, जो भारत के अंदर क्या है, ब्रिटेन जैसे ही आया कंपनी के रूप में आया शुरू में तो व्यापार करने के लिए, और कंपनी का नाम था ईस्ट इंडिया कंपनी। आने के बाद में धीरे धीरे बोलते हैं ना, एक कहावत है कि अंगुली पकड़ के पूंछा पकड़ने वाली बात, आए थे यहाँ पर मजदूरी करने के लिए एक कंपनी बनाकर, और बाकी आकर के यहाँ पर क्या है, धीरे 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 भारतीयों में फूट डालते गए। कमजोरियों, जो भारतीयों की कमजोरी थी, उन कमजोरियों को वो फायदा उठाते हुए यहाँ पर भारत को अच्छे से लूटा, शोषण किया। और उसके बाद साथियों आपने देखा कि भारत को कितना संघर्ष करना पड़ा उस कंपनी को यहाँ से भगाने के लिए, या फिर जो अंग्रेज लोग थे या ब्रिटिश लोग थे उनको यहाँ से उखाड़ने में। तो अब साथियों आज हम सबसे पहले ये जो जानकारी ले रहे हैं वो आपकी है भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे यानी इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे। तो यहाँ पर सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए, गैर सरकारी सदस्यों की जो नियुक्ति है, उन सदस्यों को नियुक्त करने के लिए विशुद्ध नामांकन के स्थान पर सिफारिश के आधार पर नामांकन की पद्धति लागू की गई।
उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे भारत सरकार की विधान परिषद में अतिरिक्त सदस्यों की संख्या 10 से बढ़ाकर 16 तक कर दी गई। यहाँ पर साथियों क्या है, भारत सरकार की विधान परिषद में अतिरिक्त जो सदस्य है उनकी संख्या 10 से बढ़ाकर 16 कर दी गई, जिसमें कम से कम 40% सदस्य गैर सरकारी होंगे। अब साथियों जो सदस्य गैर सरकारी होंगे तो उससे काफ़ी बेनिफिट होता है। जैसे मान लो यहाँ पर आप देखेंगे तो कुछ ऐसी समितियां बनाई जाती है जिसमें लोकसभा के सदस्य भी होते हैं और राज्यसभा के सदस्य भी होते हैं। तो इससे क्या होता है साथियों, अगर लोकसभा के सदस्य होंगे सभी तो क्या है, लोकसभा जिस समय जिस पार्टी की सरकार है उसी का वर्चस्व बना रहेगा। लेकिन जब आप राज्यसभा से ले लेंगे तो राज्यसभा में ये जरूरी नहीं है कि उसी पार्टी के सदस्य होंगे, दूसरी पार्टी के अलग-अलग राज्यों के सदस्य भी होंगे, तो वो भी अपने मत वहां पर रख सकते हैं, अपने विचार रख सकते हैं। इसलिए वर्तमान समय में भी जो महत्वपूर्ण समितियां होती है उन सभी समितियों में क्या है, लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य शामिल होते हैं। उसी प्रकार यहाँ पर क्या है साथियों, जो सदस्य बनाए गए हैं यहाँ पर 16, उनमें से कम से कम 40% गैर सरकारी होने चाहिए। अब साथियों इसके कुछ प्रमुख प्रावधान देख लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है। सबसे पहले साथियों विधान परिषद सदस्यों को प्रश्न पूछने तथा बजट पर बहस करने का अधिकार सीमित रूप से दिया गया। चलो कोई बात नहीं, सीमित दिया, लेकिन कम से कम दिया तो उससे थोड़ी उम्मीद तो जगी कि हाँ हम वहाँ पर कुछ प्रश्न या कुछ हमारे विचार वहाँ पर रख सकते हैं। बजट पर बहस करने की जो यहाँ पर सीमा तो थी, यानी अधिकार थे दिए गए, लेकिन वो अधिकार कितने थे, एक निर्धारित सीमा के अंतर्गत थे। लेकिन साथियों यहाँ से ये मतलब है कि आने वाले समय में इन अधिकारों को और ज़्यादा बढ़ाया जाएगा, कम नहीं किया जा सकता। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है साथियों। अब यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं हम जो बम्बई है, मद्रास है, बंगाल है, इनकी जो परिषदों है उन परिषदों में अतिरिक्त सदस्यों की संख्या 8 से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है साथियों, 20 तक कर दी गई। परंतु अधिनियम में व्याप्त विसंगतियों के कारण राष्ट्रवादियों ने क्या किया साथियों, अधिनियम को जमकर इसकी आलोचना की। क्योंकि आलोचना क्यों की, सबसे पहले मान लीजिए आपको वहाँ पर आठ सदस्य बनाए, उन आठ सदस्यों में से आप भी शामिल हैं। अब एक तो आप आठ को जितना फायदा मिल रहा है और एक जब बीस हो जाएंगे, डबल से भी ज़्यादा हो जाएंगे, तो उससे क्या होगा साथियों, आप खुद देखिए तो वहाँ पर असंतोष तो होगा, क्योंकि भ्रष्टाचारी लोगों में अगर संख्या बढ़ेगी तो उनको भी पता है कि हम जितना ले रहे हैं या जितना खा पी रहे हैं उतना उसमें बच नहीं पाएगा। तो इस प्रकार से उनमें क्या हुआ, असंतोष व्याप्त हो गया था। विधान मंडल को बहुत ही सीमित शक्तियां प्राप्त थी, जैसे कि सदस्य अनुपूरक जो प्रश्न पूछते हैं, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं पूछ सकते थे, किसी भी प्रश्न का उत्तर देने से मना किया जा सकता था और कुछ वर्गों को कोई प्रतिनिधित्व नहीं, जबकि कुछ को बहुत ज़्यादा था। अब साथियों जो यहाँ पर आपने देखा कि जो अल्पसंख्यक है उनका भी प्रतिनिधित्व करने वाले हमारे लोकसभा में, राज्यसभा में आपको मिल जाएंगे, चाहे वो मनोनीत होकर आए हों या कैसे भी आए हो, लेकिन उस समय इस प्रकार का कोई प्रावधान नहीं था। तो ये साथियों इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी थी। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए चुनावी पद्धति, जिसको हम यहाँ पर देखेंगे तो साथियों इसकी शुरुआत करना इस अधिनियम का सबसे महत्वपूर्ण प्रावधान था। अब साथियों आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि चुनावी पद्धति को शुरू करने का सबसे महत्वपूर्ण जो अधिनियम था वो कौन सा था, कब आया था, इससे संबंधित एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आशा करता हूं साथियों इस प्रकार के अगर क्वेश्चन पूछे गए तो आपके गलत नहीं होने चाहिए। तो साथियों ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं मैं, और रिवीजन के लिए आप हमारी पीडीएफ को ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए और अपने दूसरे भाई बहनों तक अगर आपकी इच्छा है तो शेयर ज़रूर कर दीजिए, ताकि उनको भी इस पीपीटी को पढ़कर या वीडियो को सुनकर polity से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके। तो साथियों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई उम्मीद नए जोश के साथ। तब तक रिवीजन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।